नारियल और साबूदाने से बनी रेसिपी आप बहुत खाए होंगे, चाहे नारियल का लड्डू हो या फिर साबूदाने की बर्फ़ी हो, लेकिन अगर आप इस तरह से खीर बना लेंगे तो सभी मिठाई भूल जाएंगे।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर हमने एक गोला ताज़ा नारियल लिया है, एकदम ताज़ा नारियल है, इसका पानी हमने निकाल लिया है। सबसे पहले हम नारियल को भूनेंगे, गैस को हम चालू करेंगे और नारियल को इसी पर रखकर भूनेंगे। ये अच्छे से भुना रहेगा तो जो नारियल की खुशबू है बहुत बढ़िया लगेगा, यानी खाने में सुनाहट रहेगा। और भुनने से जो ऊपर वाला भाग है ये जल्दी से छोड़ देगा, भुनने के बाद आसानी से निकल जाएगा। आप देख सकते हैं नारियल भुनने के बाद चटक गया है, इसमें दरारें आ गए हैं, तो ये भुन चुका है। अब गैस को हम बंद करेंगे और नारियल को ठंडे पानी में डालेंगे ताकि थोड़ा ठंडा हो जाए। हमने इस बर्तन में पानी लिया है, अब इसी पानी में हम नारियल को डाल देते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का ठंडा करेंगे। हल्का ठंडा होने के बाद अब नारियल को हम छीलेंगे। पहले इसको तोड़ेंगे, फिर इसके अंदर से हम नारियल निकालेंगे। पूरा नारियल हमने निकाल लिया है। अब इसको हम छीलेंगे। इसका जो काला वाला हिस्सा है इसको हम छील कर निकाल देते हैं। इसको हमने भुना है तो इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसी तरह से पूरे नारियल को छील लेते हैं। नारियल को छीलने के बाद छोटे-छोटे भाग में काटेंगे, तो इसको हम छोटे-छोटे पीस में कर लेते हैं। काटने के बाद नारियल को हम पीसेंगे, यानी नारियल को पीस कर बुरादा बनाना है। पूरे नारियल को जार में डालेंगे और इसको पीस कर बुरादा बनाएंगे। नारियल को हमने इस तरह से पीस लिया है, एकदम महीन बढ़िया बुरादा हमने बनाया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने कढ़ाई को रख दिया है। अब कढ़ाई में हम डालेंगे एक लीटर फुल क्रीम दूध। दूध कच्चा है तो सबसे पहले हम दूध को उबालेंगे। इसको बराबर चलाते हुए गैस को तेज करेंगे और दूध को उबाल लेते हैं। दूध को हम बराबर चलाते रहेंगे ताकि कढ़ाई की तली में जले ना, क्योंकि दूध कच्चा है। दूध उबल रहा है तो दूध को हम इसी तरह दो मिनट तक और पका लेते हैं, जिससे दूध अच्छे से पक जाए। दूध को दो मिनट पकाने के बाद अब इसमें हम पिसा हुआ नारियल डालेंगे। जो नारियल बुरादा हमने बनाया है पूरे नारियल को डाल देते हैं। इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे भीगा हुआ साबूदाना। यहाँ पर हमने एक कटोरी भीगा हुआ साबूदाना लिया है। दाबने के बाद आपको पता चल रहा होगा कि साबूदाना भीगा हुआ है। साबूदाने को हमने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो कर रखा था। अब पूरे साबूदाने को हम दूध में डालेंगे। साबूदाना को मिला लेते हैं।
अब इसी में हम आधा कटोरी चीनी डालेंगे। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा कटा हुआ खजूर को डालेंगे। खजूर की जगह आप छुहारा किशमिश डाल सकते हैं। अब सारे चीज़ों को मिलाते हुए तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। साबूदाना है तो इसको बहुत ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा देर तक पकाएँगे तो साबूदाना गल जाएगा, इसलिए बस तीन से चार मिनट तक पकाना है। अब आप देख सकते हैं धीरे धीरे साबूदाना पककर ऊपर आ गया है। अभी ये पका नहीं है, इसको हम थोड़ी देर तक और पकाएँगे ताकि ये हल्का गाढ़ा हो जाए। अब ये खीर अच्छे से पक चुका है, आप देख सकते हैं पकने के बाद ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब गैस को हम बंद करेंगे और इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालकर मिलाएँगे, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। खीर हमारी तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा कटा हुआ बादाम और पिस्ता डालेंगे। मेवा आप अपने हिसाब से और भी डाल सकते हैं। ये ताज़ा नारियल का खीर खाने के लिए तैयार है। अब इसको हम एक बर्तन में निकालेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बढ़िया खीर है। आप इसे अगर बनाएंगे बच्चे से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत पसंद आएगा। नारियल और साबूदाने से बनी रेसिपी आप बहुत खाए होंगे, चाहे नारियल का लड्डू हो या फिर साबूदाने की बर्फी हो, लेकिन अगर आप इस तरह से खीर बना लेंगे तो सभी मिठाई भूल जाएंगे। इसके आगे लड्डू बर्फी फीका पड़ जाएगा। आप इसे चाहे व्रत में खाइए या फिर बिना व्रत के भी खाएं, जब आपका मन कहे तो आसानी से बनाकर खा सकते हैं।